So welcome back again. तो ये वाली वीडियो में यहाँ पे हम देखेंगे स्टेट्स ऑफ मैटर को, जो कि हमारा लेक्चर नंबर टू रहेगा रिगार्डिंग केमिस्ट्री। तो इस वाली वीडियो में हम कवर करेंगे स्टेट्स ऑफ मैटर को। देखिए, इससे पहले हम लेक्चर को स्टार्ट करें, यहाँ पे थोड़ी बहुत चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। देखिए, स्टेट्स ऑफ मैटर में हमारे पास एक तो आते हैं सॉलिड, देन आते हैं लिक्विड, देन हमारे पास आते हैं गैस। क्लियर, गैस यहाँ पे देखिए, अगर मैं केमिस्ट्री वाले सॉलिड्स की बात करूं जहाँ पे आप वो वॉइड्स वगैरह पढ़ते थे, उसको डिलीट किया गया है एनसीईआरटी में भी, एंड जितने भी सिलेबस हैं हमारे, नीट का सिलेबस, बोर्ड का सिलेबस, सब में उसको डिलीट किया गया है। क्लियर। देन अगर मैं other properties of solids and liquids की बात करूं, फॉर एग्जांपल सॉलिड्स में हमें देखना है Young's modulus, bulk modulus, then जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं हमारे आ, हमारे पास, क्लियर, आ, वो सब हम कहाँ पे देखेंगे, या फिर लिक्विड्स की properties like viscosity, surface tension, density वगैरह, ये हम कहाँ पे पढ़ेंगे? फिजिक्स में। ये हम कहाँ पे पढ़ेंगे? फिजिक्स में। जब हम पढ़ेंगे हमारा नेक्स्ट चैप्टर, क्योंकि छः चैप्टर्स मैंने ऑलरेडी आपके कवर किए हुए हैं, जब हम बल्क मैटर वाला चैप्टर पढ़ेंगे, बल्क मैटर, बल्क मैटर में हमें क्या पढ़ना है? एक तो सॉलिड्स को पढ़ना है, दूसरा हमें फ्लूइड्स को पढ़ना है। फ्लूइड्स में हमारे पास लिक्विड एंड गैसेस भी आते हैं, बट लिक्विड्स की प्रॉपर्टीज़ इन डिटेल वहाँ पे होंगी। क्लियर। इस वाली वीडियो में हम क्या करेंगे, इस वाली वीडियो में हम केमिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, जो गैस हैं हमारे इनको हम कवर करेंगे, जो गैस हमारे हैं इनको हम कवर करेंगे केमिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर मैं यहाँ पे केमिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से आपको लिक्विड्स पढ़ाता तो यहाँ पे आपको छोटी मोटी चीज़ें पढ़नी होती, विस्कोसिटी क्या होती है, सरफेस टेंशन क्या होता है हमारे पास, क्लियर। सो ये सब चीज़ें, बट इनका हम डिटेल डिस्कशन करेंगे जब हम बल्क मैटर, बल्क मैटर को पढ़ेंगे। क्लियर। सो ये वाला चैप्टर जो होगा, यहाँ पे ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको पहले मिलेगा, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस हमारे पास क्या होता है, जो कि काफ़ी जॉब एग्जाम्स में पूछा जाता है। देन गैसेस की हम डिटेल में बात करेंगे। क्लियर। नाउ बस आपको खाली एक काम करना है, आपको नोट्स बनाते जाना है। बाकी इंडिया का कोई भी पेपर उठा के देखो, जॉब एग्जाम, स्पेशली मैं जॉब एग्जाम की बात कर रहा हूँ, चाहे आप JKSSB का पेपर देखो, जेकेपीएससी का पेपर देखो, या फिर आप एसएससी के पेपर्स देखो, आप आरआरबी के पेपर्स देखो, या फिर इंडिया में कोई भी जॉब एग्ज़ाम का पेपर आप उठा के दाओ, उठा के देखो, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ आपका एक एक क्वेश्चन बनेगा। बस आपको क्या करना है, नोट्स अपने मेंटेन करने हैं, एंड देन आपको क्या करना होगा, टाइम टू टाइम रिवीजन करना होगा। Revision is very very important. And जो मैं एमसीक्यूज़ लगा लगा रहा हूँ आपके, वो भी आपको करने हैं, एंड साथ साथ में आपको खुद बुक्स वगैरह लानी होगी जहाँ से आप एमसीक्यूज़ करेंगे। क्लियर। एंड मैंने ऑलरेडी बोला हुआ है, जो यूथ पब्लिकेशन है, यूथ पब्लिकेशन, यूथ पब्लिकेशन के लिए पब्लिकेशन की बुक्स आती हैं जहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे साइंस की। सो यूथ पब्लिकेशन आप ला सकते हो, किसकी, एसएससी, आरआरबी जहाँ पे होंगे, इन एग्ज़ाम्स की यूथ पब्लिकेशन आप ला सकते हो, वहाँ पे आपको ढेर सारे क्वेश्चन मिलेंगे। क्लियर।
अच्छा, नाउ अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सॉलिड, लिक्विड एंड गैस की, तो देखिए सॉलिड जो हमारे पास होते हैं they have definite shape, clear, इनके पास डेफिनेट शेप होती है। एंड जितनी भी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे मैंने मेंशन की हैं, इनको जो जॉब एग्जाम होते हैं इनको वहाँ पे एज स्टेटमेंट दिया जाता है, वहाँ पे आपको बोलेंगे ट्रू फॉल्स, क्लियर, या फिर आपको बोलेंगे statement one is correct, statement two is correct, ऐसे ही कुछ आपको क्वेश्चन दिया जाएगा। देखिए जो हमारे पास सॉलिड होते हैं इनके पास डेफिनेट शेप होती है। Then liquids and gas में ऐसा नहीं होता है। जो हमारे पास लिक्विड या फिर फ्लूइड्स की अगर मैं बात करूं, जो फ्लूइड्स हमारे पास होते हैं they attain the shape of a container, यानी कि जिस कंटेनर में आप इनको रखो उसी कंटेनर की शेप ये अटेन करते हैं। कौन? हमारे पास फ्लूइड्स। फ्लूइड्स में हमारे पास एक तो लिक्विड्स आते हैं, दूसरे हमारे पास गैस आते हैं, इनको हम कंबाइनली क्या बोलते हैं, फ्लूइड्स बोलते हैं, क्लियर। अच्छा, जो सॉलिड हमारे पास होते हैं इनकी हाई डेंसिटी होती है। देखिए अगर मैं यहाँ पे कोई सॉलिड लूँ, फॉर एग्जांपल ये है मेरे पास यहाँ पे सॉलिड, इसमें क्या होगा, जो सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं या फिर सॉलिड मॉलिक्यूल्स होते हैं इनमें काफ़ी कम वॉइड्स होते हैं, यानी कि इनमें जो पैकिंग होती है it is very close as compare to liquid and gas, इसलिए हम बोलते हैं इनमें हाई डेंसिटी होती है, यानी कि इनकी जो डेंसिटी रो होता है ये काफ़ी ज़्यादा होता है in compare to liquid and gas. Gas में क्या होता है, गैस में लो डेंसिटी होती है, आप एक गैस को ईजिली कंप्रेस कर पाओगे, यानी कि अगर आपको कंप्रेस करना होगा किसी भी गैस को आप ईजिली कंप्रेस कर पाओगे। सो होगा क्या, इसका जो वॉल्यूम होगा वो यहाँ पे कम होगा, clear. Next, space between particles या मॉलिक्यूल्स is minimum. जो स्पेस है पार्टिकल्स के बीच या फिर मॉलिक्यूल्स के बीच it is minimum. कहाँ पे? सॉलिड्स में, क्योंकि यहाँ पे जो पैकिंग होगी ये क्लोज होगी, इनमें जो पैकिंग होगी it will be close. अच्छा, लिक्विड्स में मॉडरेट एंड गैसेस में क्या होगी, जो स्पेस होगी वो मैक्सिमम होगी, यानी कि फॉर एग्जांपल ये है मेरे पास कोई गैस, यहाँ पे एक पार्टिकल यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, सो जो पार्टिकल्स होंगे इनके पास आ, इनके बीच क्या होंगी, जो गैप्स होंगे वो काफ़ी ज़्यादा होंगी, क्लियर। इसी कारण क्या होगा, इनकी जो डेंसिटी होगी वो लो होगी। अच्छा, इनके बीच देखिए next property, force of attraction between particles is strongest, कहाँ पे? सॉलिड में। सो गैसेस में क्या होगा, पार्टिकल्स दूर दूर हैं, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे वो क्या होंगे, काफ़ी ज़्यादा वीक होंगे। इनफैक्ट ये होंगे वीकेस्ट कहाँ पे, गैसेस में। लिक्विड जो है वो मॉडरेट कैटेगरी के आते हैं। बस आपको सॉलिड एंड गैस को लेके चलना है डिफरेंस में। लिक्विड जो आते हैं वो बेचारे मॉडरेट कैटेगरी में आते हैं। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी, अगर मैं काइनेटिक एनर्जी की बात करूं, जो काइनेटिक एनर्जी होती है सॉलिड्स में पार्टिकल्स की वो काफ़ी कम होती है, क्योंकि देखिए जो पार्टिकल्स यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ये क्या है, ये है क्लोजली पैक्ड, सो ये ईजिली मूव नहीं कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर आप इसको सॉलिड को हीट करोगे या फिर कुछ और करोगे, सो इनमें जो पार्टिकल्स होंगे इनकी ईजी मूवमेंट नहीं होगी। एंड फॉर एग्जांपल अगर आप किसी गैस वगैरह को हीट करोगे तो होगा क्या, जो गैस पार्टिकल्स होंगे ना ये काइनेटिक एनर्जी को अटेन करते हैं, एंड we know that जो काइनेटिक एनर्जी हमारे पास होती है it is one half of M V square.
Clear, one half of M V square. So जितनी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा, यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है kinetic energy is directly proportional to V square, therefore velocity क्या होगी ज़्यादा। अगर वेलोसिटी हाई अटेन करेगा पार्टिकल तो ये ईजिली मूव कर पाएगा। क्लियर, देयरफॉर जो काइनेटिक एनर्जी होती है मैक्सिमम होती है किन के पास, गैसेस के पास। Then इसी कारण क्या होता है, जो डिफ्यूजन होता है किन में, गैसेस में, it is fastest. जो डिफ्यूजन होता है गैसेस में it is fastest. For example आप एक अगरबत्ती को जलाते हो, क्लियर, आप एक अगरबत्ती को जलाते हो तो हो, होता क्या है, जो अगरबत्ती में, अगरबत्ती में वो धुआँ वगैरह होता है ना, जो महक वगैरह होती है, खुशबू होती है, वो ईजीली स्प्रेड कर जाती है, वो ईजीली फैल जाती है। इसीलिए क्योंकि गैस में हमारे पास जो डिफ्यूजन होता है it is easy, यानी कि मूवमेंट जो होती है यहाँ पे पार्टिकल की it is easy, कहाँ पे, गैस में। सो, ये थी कुछ बेसिक डिफरेंस, ये आपको ऑलरेडी पता होंगी, बट इनको एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट और भी दो हमारे पास हैं, दो स्टेट्स यहाँ पे, one is plasma, another is यहाँ पे बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। अच्छा, प्लाज्मा जो है ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि आ, प्लाज्मा को पहली बार किसने बोला कि प्लाज्मा हमारे पास है, तो it is William crooks. काफ़ी बार ये एग्जाम्स में पूछा जा चुका है कि विलियम क्रुक्स ने क्या किया, सो प्लाज्मा जो है इसकी डेफिनेशन इसी ने दी या फिर इसको इन्वेंट इसी ने किया। अच्छा, प्लाज्मा अब ये क्या होती है, वो सबस्टांस हमारे पास जो कि हाई टेम्परेचर पे बनती है एंड इनके पास क्या होते हैं, free electrons and ions. Bose Einstein की अगर मैं बात करूँ, इट कौन सा किन, आ, किन से बना हुआ होता है, सब एटॉमिक पार्टिकल लाइक इलेक्ट्रॉन हमारे हो गए, प्रोटॉन हमारे हो गए, क्लियर, चलो शानो, which are cooled to temperature very near to zero kelvin, यानी कि इनमें जो टेम्परेचर होता है it is nearly कितना, ज़ीरो केल्विन हमारे पास। एंड अगर मैं यहाँ पे बात करूँ एप्लीकेशन की प्लाज्मा में, तो स्टार्स हो गए, ट्विंकलिंग वगैरह हो गई, या फिर लाइट्स की ट्विंकलिंग होती है, तो यहाँ पे किसकी एप्लीकेशन होती है, प्लाज्मा की। अच्छा, अब कुछ बच्चे बोलेंगे रिफ्रैक्शन भी होती है, वो that is different thing, वो हम फिजिक्स में पढ़ेंगे, क्लियर। अच्छा, बोस आइंस्टीन की अगर मैं बात करूँ, बोस आइंस्टीन आपको कहाँ पे दिखेगा, इसकी एप्लीकेशन न्यूट्रॉन स्टार में, then liquid helium में, clear. Wait a second, now देखिए, तो ये थी इनकी application plasma and Bose Einstein की। अच्छा, एक एक्सेप्शन यहाँ पे हमारे पास है सॉलिड्स की। सॉलिड्स के बारे में आपको मैंने बोला कि जो सॉलिड हमारे पास हैं इनमें जो मॉलिक्यूल्स हैं या फिर पार्टिकल्स हैं ये हैं, इनमें क्लोजर पैकिंग होती है, सो ये ईजिली कंप्रेस नहीं हो जाते हैं, यानी कि ईजिली नहीं दब जाते हैं। बट हमारे पास एक सॉलिड ऐसा है, ये आपने देखा होगा स्पॉन्ज, जिसको हम यूटेंसिल वगैरह साफ करने के लिए यूज़ करते हैं जनरली अपनी रसोई में, तो ये जो स्पॉन्ज होता है हमारे पास it is a solid but it easily gets compressed. तो ये भी आप याद रखेंगे, इसको भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कौन सा ऐसा सॉलिड हमारे पास होता है जो ईजिली कंप्रेस होता है on applying small amount of force, तो it is sponge.
नेक्स्ट है यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ ऑफ गैसेस, कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हमारे पास, एंड ये जो प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे है इनको आप मानिए कि एक एक ऑब्जेक्टिव पूछा जा चुका है। क्लियर, ये सभी आ, किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं एंड आगे भी पूछे जाएंगे। देखिए अगर हम पहले बात करें नंबर ऑफ गैस की पार्ट, हाँ, गैस की कहाँ पे पीरियोडिक टेबल में, तो हमारे पास जो पीरियोडिक टेबल होता है इसमें आपको इलेवन गैस मिलेंगे। अब क्या-क्या मिलेंगे इनको आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकि आपसे ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि which of the following is not a gas. Clear, कौन सा गैस यहाँ पे नहीं है, तो hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. तो ये हमारे पास होते हैं बेसिक इलेवन गैस यहाँ पे। क्लियर, तो इनका आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, गैस के रिगार्डिंग कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि पूछे जाते हैं जॉब एग्जाम्स में। पहला लाइटेस्ट एलिमेंट, तो लाइटेस्ट एलिमेंट जो हमारे पास होता है it is hydrogen. बार बार इसको पूछा जाता है, लाइटेस्ट एलिमेंट बोलिए तो it is hydrogen. Most abundant noble gas, तो मोस्ट अबंडेंट नोबल गैस जो हमारे पास होती है it is argon. सो ये हमारे पास है नोबल गैस यहाँ पे helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. Clear, तो ये छः जो यहाँ पे हैं these are noble gas. तो इनमें जो मोस्ट अबंडेंट होता है it is argon. Clear, अच्छा, मोस्ट ईजिली लिक्विफेबल, तो मोस्ट ईजिली लिक्विफेबल इनमें कौन होता है, it is xenon. Clear, अच्छा, रेडॉन की अगर मैं बात करें, बात करूं यहाँ पे हर एक को पता होगा कि रेडॉन जो हमारे पास होता है it is basic radioactive noble gas. तो ये नोबल गैस में क्या होता है, रेडियो एक्टिव। अच्छा, then constitution book of India, अगर आप में किसी ने पॉलिटी वगैरह पढ़ी होगी तो हाँ, हमारा जो इंडिया है या फिर कोई भी कंट्री है तो हर एक कंट्री का क्या होता है, अपना कॉन्स्टिट्यूशन होता है। सो, हर एक कंट्री का अपना कॉन्स्टिट्यूशन होता है, अपना आईन होता है। सो, अगर मैं इंडिया की बात करूँ सो इंडिया में जो कॉन्स्टिट्यूशन बुक है इसको रखा गया है अंडर किसके, हीलियम के। सो ये भी काफ़ी बार ऑब्जेक्टिव पूछा जा चुका है। Clear, now moving forward. Now अब देखिए अगर मेरे पास कोई भी गैस होगा, कोई भी गैस होगा, जो गैस होगा मेरे पास, इसकी स्टेट को डिफाइन करने के लिए, इसकी स्टेट को डिफाइन करने के लिए मेरे पास चार इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कोई भी गैस की स्टेट को डिफाइन करने के लिए मेरे पास इंपॉर्टेंट चार प्रॉपर्टीज़ होती हैं। पहला यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ गैस, एंड इसको हम किस में लेते हैं, मोल्स में, नंबर ऑफ मोल्स में हम देखते हैं कि क्वांटिटी ऑफ गैस कितनी है। Then temperature of gas, temperature कैसा है। Then volume of gas, volume कैसा है। Then pressure of gas. So these are important four properties जो कि मेजरेबल प्रॉपर्टीज़ हमारे पास होती हैं किसी भी गैस की। सो ये डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है कि what are the four measurable properties, आपको वहाँ पे ऑप्शन दिए जाएंगे। क्लियर। अच्छा, सो जो हमारे पास क्वांटिटी होगी ये किसमें होगी, मोल्स में। टेम्परेचर को किसमें हम देखेंगे, केल्विन्स में, वॉल्यूम को लीटर्स में, एंड प्रेशर को जनरली हम एटमॉस्फेयर्स में देखेंगे। क्लियर। अच्छा, नाउ कुछ कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज हैं यहाँ पे गैसेस की, ऑलरेडी हमने अभी डिस्कस की। गैस जो हमारे पास होते हैं they can be easily compressed. Gas जो होगा हमारे पास इसको ईजिली कंप्रेस कर पाएंगे, यानी कि ईजिली दब जाएगा। Then this है लो डेंसिटी, इसलिए ईजिली दब जाएगा क्योंकि इसके पास जो रो होता है, डेंसिटी होती है, वो कम होती है। Then kinetic energy maximum होती है क्योंकि इसमें जो पार्टिकल होते हैं वो दूर दूर होते हैं, देयरफॉर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, कम पार्टिकल्स के बीच में, इसी कारण डिफ्यूजन भी क्या होगा, डिफ्यूजन भी ज़्यादा होगा। ऑलरेडी हमने इनका डिस्कशन किया। Now laws related to gas, कुछ बेसिक लॉज हमारे पास हैं, क्या क्या हैं इनको हम यहाँ पे देखेंगे। देखिए चार बेसिक लॉज हैं, Boyle's law, Charles law, Gay Lussac's law, then Avogadro law. तो इन चार लॉज को आपको देखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट, हर एक को एग्जाम में पूछा जाता है, specially Boyle's law and Charles law, ये दो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अच्छा देखिए बॉयल्स लॉ क्या कहता है, सिंपली ये कहता है अगर मेरे पास टेम्परेचर, टेम्परेचर और नंबर ऑफ मोल्स कांस्टेंट हैं, क्लियर, अगर मेरे पास temperature and number of moles एक गैस के कांस्टेंट हैं, then ये किसके बीच रिलेशन डिफाइन करा है, ये बोल रहा है कि आप टेम्परेचर एंड यहाँ पे कोई गैस है, इसमें कोई गैस रखा हुआ है, ये बोल रहा है कि आप temperature and number of moles क्या, क्या रखो कांस्टेंट यहाँ पे। Then ये किसके बीच हमें रिलेशन देता है, ये हमें प्रेशर एंड वॉल्यूम के बीच यहाँ पे रिलेशन देता है, क्लियर। एंड ये क्या कहता है, ये कहता है the pressure of any gas is inversely proportional to the volume, यानी कि जो प्रेशर होता है it is inversely proportional to volume, यानी कि क्लियरली ये बोलता है कि जितना प्रेशर आप अप्लाई करोगे उतना वॉल्यूम क्या होगा, वो गैस का घटेगा। एंड ये हर एक को ईजिली समझ में आ रहा होगा कि अगर हम किसी भी गैस पे क्या करेंगे, प्रेशर अप्लाई करेंगे, क्लियर, सो किसी भी गैस पे हम क्या करेंगे, प्रेशर अप्लाई करेंगे, उसकी जो वॉल्यूम होगी उसकी वॉल्यूम क्या होगी, उसकी वॉल्यूम डिक्रीज होगी। So it gives us relation between pressure and volume यहाँ पे। एंड जो हमारे पास ग्राफ आता है वो कुछ यूँ आता है, क्लियर, यानी कि नॉन लीनियर ग्राफ, ये क्या है, नॉन लीनियर। सो एक नॉन लीनियर कर्व हमारे पास हो-, आती है, क्लियर, इसका भी ध्यान रखिएगा, ये भी पूछा जाता है कि बॉयल्स लॉ में हमारे पास कर्व क्या आती है, लीनियर नॉन लीनियर, तो नॉन लीनियर कर्व आती है, क्लियर, क्योंकि पी जो है it is inversely proportional to volume यहाँ पे। देयरफॉर I can write, अगर मेरे पास जो पी है it is inversely proportional to volume, proportionality को मैं हटाऊं, सो I can write यहाँ पे कोई कांस्टेंट के अपॉन we, और यहाँ पे I can write P into V किसके बराबर होगा, पी इंटू we constant होगा, clear, P into V constant होगा मेरे पास। एंड न्यूमेरिकल्स के लिए आप ये यूज़ करोगे, अगर हमारे पास दो गैस हैं, ये है गैस वन एंड ये है गैस टू, सो आप लिख सकते हो P one V one is equal to P two V two, क्लियर। ये इक्वेशन आप यूज़ कर सकते हो, P one V one is equal to P two V two. अगर आपसे कोई एक अननोन पूछा जाए, क्लियर, फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलूँगा पी वन निकालो, सो आप बोलोगे ये किसके बराबर होगा, P two V two upon में we one, क्योंकि we one आप इधर नीचे ले जाओगे। क्लियर। सो इस इक्वेशन का आप यूज़ करोगे। एंड ये equation P one V one is equal to P two V two कहाँ से निकल के आती है, बॉयल्स लॉ से। क्लियर। सो इसका आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, जो यहाँ पे हमारा ग्राफ बनता है, क्लियर, जो हमारा यहाँ पे ग्राफ बनता है, क्लियर, सो ये किसको देता है हमें, ये एक्चुअली हमें टेम्परेचर को देता है। एंड इसीलिए इस ग्राफ को हम क्या बोलते हैं, आइसोथर्म ग्राफ। क्लियर, इस ग्राफ को हम क्या बोलते हैं, आइसोथर्म ग्राफ। सो इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे, जो ग्राफ होता है इसको हम क्या बोलते हैं, आइसोथर्म ग्राफ। अच्छा, नेक्स्ट जो हम बोलते हैं स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, यानी कि एस टी पी, बार बार हम बोलते हैं S T P. So S T P actually होता क्या है, एस टी पी क्या होता है हमारे पास, यानी कि standard temperature and pressure. So standard temperature and pressure का मतलब ये हुआ, जो टेम्परेचर हमारे पास है it is 273 degree kelvin. Clear, जो टेम्परेचर हमारे पास है it is 273 degree kelvin और it is equal to 0 degree Celsius. So इस टेम्परेचर पे हम क्या बोलेंगे, ये हमारे पास हो गया स्टैंडर्ड टेम्परेचर। अच्छा, स्टैंडर्ड प्रेशर की अगर मैं बात करूं, जो स्टैंडर्ड प्रेशर हमारे पास होता है it is 1 atmosphere, क्योंकि प्रेशर के यूनिट हमारे पास होते हैं, पैस्कल होता है प्रेशर का यूनिट, एंड साथ ही में एटमॉस्फेयर भी हमारे पास होता है, किसका यूनिट, हाँ प्रेशर का यूनिट, या फिर डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर या फिर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। देखिए प्रेशर के यूनिट, अगर मैं प्रेशर के यूनिट की बात करूं, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर जिसको हम पैस्कल बोलते हैं, then dyne पर सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया हमारा, then A T M हो गया हमारा। क्लियर। सो ये सभी क्या हैं, ये सभी हैं यूनिट्स ऑफ प्रेशर। इनको हम कहाँ पे देखेंगे, जब हम फिजिक्स में जाएंगे बल्क प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, वहीं पे इन सब का डिस्कशन भी हम करेंगे। क्लियर। अच्छा, सो एक एटमॉस्फेयर कितना होता है हमारे पास, it is ten raise power five bar. कितना होता है हमारे पास, ten raise power five bar. So इन कंडीशंस में हम बोलते हैं ये कंडीशंस हमारी क्या होती हैं, standard temperature and pressure. So ये भी ऑब्जेक्टिव में दिया जाता है कि standard temperature and pressure conditions क्या होती हैं, इनको भी R R B S S C में काफ़ी बार पूछा जा चुका है। क्लियर। एंड आपका जो पेपर होता है JKSSB का, वो मेनली इन्हीं या तो कॉपी पेस्टेड होगा इन्हीं एग्जाम से, या तो कुछ अपने क्वेश्चंस बनाएंगे, बट जो फैक्ट रहेंगे वो यही रहेंगे। क्लियर। अच्छा, अगर मैं प्रेशर मेजरमेंट की बात करूं, प्रेशर मेजरमेंट को हम मैनोमीटर से मेजर करते हैं, बैरोमीटर से मेजर करते हैं। अब कोई बन बोलेगा बैरोमीटर से भी मेजर करते हैं, बट अगेन मैंने आपको बोला इनका डिस्कशन हम कहाँ पे करेंगे, फिजिक्स में, कि बैरोमीटर से किस टाइप का प्रेशर हम मेजर करेंगे, क्योंकि प्रेशर हमारे पास काफ़ी डिफरेंट होते हैं, लोकल एटमॉस्फेरिक प्रेशर या फिर atmospheric pressure, gauge pressure. Clear. So इनका डिस्कशन हम वहीं पे करेंगे। क्लियर।
सो इन चीज़ों को आपने नोट डाउन किया होगा। So this is all about Boyle's law. Next है चार्ल्स लॉ। अब देखिए बॉयल्स लॉ में क्या हो रहा था, temperature and number of moles को हम कांस्टेंट ले रहे थे। रिलेशन किसके बीच, पी एंड वी के बीच। क्लियर, पी एंड वी के बीच, क्योंकि मैंने आपको बोला चार इंपॉर्टेंट मेजरेबल प्रॉपर्टीज हमारे पास हैं, पी, वी और N T. So Boyle's law में हमने क्या किया, एन टी को यहाँ पे क्या लिया, कांस्टेंट है, पी और वी के बीच रिलेशन देखी। अब है हमारे पास चार्ल्स लॉ। चार्ल्स लॉ देखिए, जो चार्ल्स लॉ हमारे पास होता है इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम देखते हैं at constant pressure and constant number of moles. Clear, किस पे, यहाँ पे Charles law. So Charles law में हमारे पास जो पी होता है, एन होता है, इनको हम कांस्टेंट रखते हैं। सो पी एंड एन को। अब बचा कौन, अब बचा वी और टी, क्योंकि यही चार मेजरेबल प्रॉपर्टीज हमारे पास हैं। क्लियर। सो अब मैं बोलूँगा अगर मैं वी और टी के बीच रिलेशन देखूँ, सो ये किसने बोला, ये बोला चार्ल्स ने। चार्ल्स ने क्या बोला, जो वी है it is directly proportional to temperature, यानी कि वॉल्यूम जो होता है, volume it is directly proportional to temperature, so volume will be directly proportional to temperature. And जो हमारा ग्राफ बनता है वो कुछ ऐसे बनता है, linear graph, straight line graph. So ये हो गया स्ट्रेट लाइन या फिर लीनियर ग्राफ इसको बोल सकते हो आप। क्लियर। सो यहाँ पे हमारा लीनियर ग्राफ बन रहा है, बट बॉयल्स लॉ के केस में हमारे पास नॉन लीनियर ग्राफ बन रहा था। क्लियर। सो इसका मतलब ये हुआ कि जितना वॉल्यूम इंक्रीज होगा उतना टेम्परेचर बढ़ेगा, या फिर जितना टेम्परेचर बढ़ेगा उतना वॉल्यूम इंक्रीज होगा। क्लियर। सो अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, होगा क्या, जो गैस पार्टिकल्स होंगे वो मूव करेंगे, यानी कि उनमें काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा आएगी, सो वो आपस में दूर दूर जाएंगे, सो वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम बढ़ेगा। अच्छा, जो यहाँ पे ग्राफ हमारे पास क्रिएट होता है, सो ये कौन सा ग्राफ बनता है, इसको हम बोलते हैं आइसोबार, आइसोबार ग्राफ, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या मिलता है, यहाँ पे हमें प्रेशर मिलता है। क्लियर। सो अगर मैं बॉयल्स लॉ की बात करूँ, वहाँ पे हमें क्या मिल रहा था, वहाँ पे हमें टेम्परेचर मिल रहा था, इसलिए उसको हम बोलते हैं आइसोथर्म। एंड ये ग्राफ, आ, आपको क्या देता है, प्रेशर, इसको हम बोलते हैं isobar graph. Clear. Next Gay Lussac's law. देखिए गे लुसैक्स लॉ की अगर मैं बात करूं, गे लुसैक्स लॉ सिंपली क्या कहता है, ये कहता है, देखिए चार ही मेजरेबल प्रॉपर्टीज हमारे पास हैं। गे लुसैक्स लॉ कहता है कि आप क्या करो, आप वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स या मोल्स को क्या करो, आप इनको कांस्टेंट लो। ध्यान में रखिएगा, हर एक को क्वेश्चन पूछा जाता है कि गे लुसैक ने किन को कांस्टेंट लिया, then यहाँ पे बॉय चार्ल्स ने किन को कांस्टेंट लिया, बॉयल ने किन को कांस्टेंट लिया। सो इनका आप ध्यान रखेंगे, अपने नोट्स अच्छे से बनाएंगे एंड आगे जाकर एक टेबल में सिंपली मैं आपको बताऊंगा, टेबल आपको रटा याद रखना होगा। क्लियर। अच्छा, नाउ अगर हमने we and N को कांस्टेंट रखा, सो हम देखेंगे किसके बीच relation, pressure versus temperature relation. Therefore pressure versus temperature and जो रिलेशन आती है it is direct. ये किसने बोला, गे लुसैक ने बोला। अगर आप क्या कर रहे हो, अगर आप volume and number of moles को कांस्टेंट रख रहे हो, देयरफॉर जो प्रेशर होगा एक गैस का, it will be directly proportional to temperature. Clear. So जितना प्रेशर इंक्रीज होगा उतना ही हमारा टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा। क्लियर। एंड इस कंडीशन में आपको जो ग्राफ मिलेगा that is called isochore graph. इस ग्राफ को क्या बोला जाता है, आइसोकोर, यानी कि सिंपली यहाँ पे आपको क्या मिलती है, वॉल्यूम मिलती है। Clear. Isochoric, clear. Isochoric condition हमारे पास क्या होती है, क्लियर, जब हम वॉल्यूम को फाइंड आउट करते हैं। क्लियर, जब हम वॉल्यूम को फाइंड आउट करते हैं। Then Avogadro law, अगर मैं एवोगेड्रो लॉ की बात करूं तो एवोगेड्रो लॉ में हमारे पास क्या होता है, हम यहाँ पे एक तो टेम्परेचर हो गया, दूसरा प्रेशर हो गया, इनको कांस्टेंट रखेंगे। अब बचा कौन वहाँ पे, वी और एन। सो एवोगेड्रो क्या कहता है, ये कहता है जो वॉल्यूम है it is directly proportional to number of moles. यानी कि फॉर एग्जांपल ये है मेरे पास एक वॉल्यूम, क्लियर, ये मेरे पास एक और वॉल्यूम जिसको मैंने कम लिया यहाँ पे क्योंकि ये है गैस वन, ये है गैस टू। आपको क्लियरली दिख रहा है कि गैस वन में वॉल्यूम ज़्यादा होगा। अगर गैस वन में वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे ज़्यादा होंगे, यहाँ पे क्या होंगे, नंबर ऑफ मोल्स कम होंगे। सो जितना वॉल्यूम ज़्यादा उतने नंबर ऑफ मोल्स ज़्यादा होते हैं गैस पार्टिकल्स के। तो इसका भी आप ध्यान रखेंगे। तो ये थे हमारे पास चार बेसिक लॉज। क्लियर, चार बेसिक लॉज। यहाँ पे मैंने इनको क्या किया है, यहाँ पे इनको मैंने समराइज किया है। क्लियर, सो ये आप याद रखेंगे आप। देयरफॉर बॉयल्स लॉ कि बॉयल्स लॉ क्या क्या कांस्टेंट, टेम्परेचर एंड यहाँ नंबर ऑफ गैस, यहाँ नंबर ऑफ मोल्स। अच्छा, कौन सी कंडीशन, आइसोथर्मल देगा। अच्छा, Charles law constant pressure and हाँ नंबर ऑफ मोल्स। अच्छा, यहाँ पे क्या मिलेगा आप, आइसोबारिक ग्राफ। अच्छा, कांस्टेंट किसमें, गे लुसैक में, volume and number of moles. So कौन सी कंडीशन, आइसोकोरिक। यहाँ पे क्या क्या constant, temperature and pressure. Therefore जब यहाँ पे हमने ग्राफ देखा P वर्सेस we, वो क्या बना, नॉन लीनियर, क्योंकि P is inversely proportional to V। अच्छा, यहाँ पे वी टी ग्राफ हमने देखा, वी टी ग्राफ में क्या देखा हमने, लीनियर रिलेशनशिप, क्योंकि V is directly proportional to T। Gay Lussac के केस में अगेन प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर में हमने क्या देखा, लीनियर ग्राफ, क्योंकि pressure is directly proportional to temperature. And यहाँ पे भी क्या बनेगा, यहाँ पे भी हमारे पास लीनियर ग्राफ ही बनेगा, क्योंकि V is directly proportional to N। So इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। एंड यहाँ से एक क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है, बट क्वेश्चन तो हमारे पूछे जाएंगे एट मैक्स ट्वेल्व टू फिफ्टीन, कहाँ पे केमिस्ट्री में, सो किसी भी चैप्टर से पूछ सकते हैं, बट यहाँ से जॉब एग्जाम्स में काफ़ी बार क्वेश्चन देखे जा चुके हैं। नाउ Ideal gas equation, ideal gas equation देखिए, आइडियल गैस इक्वेशन हमारे पास कैसे बनती है, जब हम Boyle's law and Charles law, Charlie नहीं है यहाँ पे, इट इज़ चार्ल्स लॉ, जब हम Boyle's law and Charles law को कंबाइन करते हैं, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है कि आइडियल गैस इक्वेशन आपको कैसे ऑब्टेन होती है, कौन दो लॉ से, कौन से दो लॉ से आपको आइडियल गैस मिलती है। So it is Boyle's law and Charles law, यानी कि Boyle's law and Charles law से हम डिराइव करते हैं। इसकी बाज़ाब्ता डेरिवेशन होती है इलेवंथ में, बट डेरिवेशन में हमें नहीं जाना है, क्लियर, बस इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें देखनी है। सो, ये जो आइडियल गैस इक्वेशन है P V is equal to N R T, हर एक को पता होगा P V is equal to N R T. So इसी को हम बोलते हैं आइडियल गैस इक्वेशन। ये आपको कहाँ से मिलती है, Boyle's law and Charles law से। ये भी एम सी क्यू पूछा जा चुका है काफ़ी बार, क्लियर, हर एक पॉइंट एम सी क्यू है यहाँ पे। अच्छा, जो आर होता है यहाँ पे, आर हमारा क्या होता है, इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। आर को हम क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। इसका वैल्यू कितना, 8.314। आर का वैल्यू हमारे पास कितना होता है, 8.314। इनफैक्ट जो आर का वैल्यू है ना, ये आपको वेरी करेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं एसआई सिस्टम की बात करूँ, एसआई यूनिट्स में हमारे पास जो आर का वैल्यू होता है it is 8.314। अगर हम, अगर हम क्या कर रहे हैं, अगर हमारे पास जो आर का यूनिट है वो जूल पर केल्विन मोल आ रहा है, तब इस कंडीशन में आर का वैल्यू जो है it is 8.314। अब कोई बोलेगा जूल केल्विन मोल कहाँ से निकला, मैंने इसलिए आपको फिजिक्स में बोला था, जो पहला चैप्टर था, था हमारा, that was very important, clear. So देखिए हमारे पास है P V is equal to, यहाँ पे निकाल के दिखाते हैं आपको कि यूनिट कैसे निकलता है, क्लियर। अच्छा, P V is equal to N R T. So हमें क्या निकालना है, जो आर है इसके यूनिट निकालने। सो I can write जो आर होगा it will be P V upon N T, P V upon N T, clear. अच्छा, पी क्या यहाँ पे प्रेशर, प्रेशर के यूनिट पास्कल या फिर newton per metre square into volume, volume के यूनिट मीटर क्यूब। अच्छा, नंबर ऑफ मोल्स ऑलरेडी मैंने बोला किसमें, मोल में। अच्छा, टेम्परेचर किसमें, केल्विन में। नाउ देखिए होगा क्या, मीटर स्क्वायर में यहाँ पे दो ख़त्म, बचा क्या मीटर, सो ऊपर बचा मीटर यानी कि न्यूटन इंटू मीटर, नीचे बचा mole into kelvin, so newton metre हमारे पास क्या होता है joule, so joule per mole into kelvin होगा यूनिट किसका, एसआई यूनिट की मैं बात कर रहा हूँ, एसआई यूनिट किसका, आर का, कि आर मतलब यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। एंड इसको काफ़ी बार पूछा जा चुका है कि यूनिट क्या है हमारे पास, क्लियर, इसका यूनिट क्या होता है हमारे पास, क्लियर। अब देखिए ये तो सीखा आपने यूनिट निकालना। अब मैंने बोला आपको आर की वैल्यू हमारे पास 8.314, सो आर की वैल्यू आप याद रखेंगे 8.314। कब, जब हमारे पास हाँ, जो आर के यूनिट हैं वो क्या हैं, जूल पर केल्विन मोल, तब इतना वैल्यू होता है इसका, क्लियर, तब जाकर इतना वैल्यू होता है इसका। सो इस बात का आप ध्यान रखेंगे, क्लियर। अच्छा, अब आर जो होता है हमारे पास it is equal to zero point zero एट टू या फिर थ्री वन फोर। क्लियर। अच्छा, कब? जब हमारे पास आर के यूनिट होते हैं एटमॉस्फेयर, अच्छा केल्विन मोल में, क्लियर, केल्विन मोल में, या फिर आर जो हमारे पास होता है, आपसे कोई भी पूछा जा, जा सकता है, बट ज़्यादातर किसको पूछा जाता है, eight point three one four को। सो ऐसा नहीं है आप खाली रट्टा याद रखेंगे eight point three one four, जो मैं अलग से यहाँ पे बता रहा हूँ इनका भी आप ध्यान रखेंगे। मे बी आपको ऑप्शन में ये भी दिए जाएं, बट खाली आपको उस टाइम यूनिट का ध्यान रखना होगा कि किस यूनिट में हमें पूछ रहा है। क्लियर। अब आर का वैल्यू अगेन हमारे पास होता है eight point three one four into ten to the power seven. अच्छा, अगर हमारे पास आर के जो यूनिट हैं it is अर्ग, अर्ग, क्योंकि आ, जो अर्ग होता है ये कहाँ पे हम लेते हैं, सी जी एस सिस्टम में, किसका, जूल का। क्लियर। अच्छा, केल्विन मोल। सो इस कंडीशन में आप क्या लोगे, eight point three one four into ten raise power seven, किसका, आर का वैल्यू। सो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। क्लियर। और भी वैल्यूज़ हैं बट ये तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे मेरे हिसाब से। क्लियर। Now अच्छा, the gas which obey ideal gas equation, उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम आइडियल, आइडियल गैसेस बोलते हैं। क्लियर। जो हमारे पास आइडियल गैस होते हैं वो क्या ओबे करते हैं, वो ओबे करते हैं ideal gas equation. And ideal gas equation obey करने के लिए कुछ स्टैंडर्ड कंडीशंस होते हैं जिनको हम आगे देखेंगे। Now kinetic theory. Clear. So before, अच्छा यहीं से हमारी एक और क्लासिफिकेशन निकलेगी, आइडियल गैस क्या होता है, रियल गैस क्या होता है। बिफोर नोइंग that, हमें जानना होगा कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस क्या है हमारे पास। देखिए काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस, इसके पोस्टुलेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, एग्जाम में इनको पूछा जाता है। क्लियर। एंड फिजिक्स में भी हमें एक चैप्टर पढ़ना है kinetic theory of gases, chapter का नाम ही है वहाँ पे। क्लियर। अच्छा, पोस्टुलेट्स, पहला पोस्टुलेट ये क्या कहता है, ये कहता है कि all particles are in constant random motion, यानी कि जितने भी पार्टिकल्स हैं ये क्या करते हैं, कॉन्स्टेंटली रैंडम मोशन में हैं। क्लियर, कोई ऊपर कोई नीचे, कोई दाएं कोई बाएं। क्लियर। अच्छा, देयरफॉर जब ये रैंडम मोशन में है सो होगा क्या, इनके बीच क्या होंगे, इनके बीच कोलिजन्स होंगे, ये आपस में टकराएंगे। All collisions between particles are perfectly elastic. So ये बोलता है इनमें जो कोलिजन्स हैं वो परफेक्टली इलास्टिक हैं। अब परफेक्टली इलास्टिक क्या होता है, इन इलास्टिक कोलिजन क्या होता है, ऑलरेडी मैंने फिजिक्स में आपको पढ़ाया। क्लियर। अच्छा, next postulate, the average kinetic energy of molecule is directly proportional to temperature, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इनको भी अगेन हम फिजिक्स में देखेंगे। क्लियर। बट, uh, बेसिक इक्वेशन क्या होती है यहाँ पे, जो काइनेटिक एनर्जी की, जो काइनेटिक एनर्जी हमारे पास होती है it is equal to, uh, basically three by two K T या फिर के बी टी। अच्छा, के बी क्या है, वहाँ पे हम बात करेंगे बोल्ट्जमैन कांस्टेंट वगैरह की। सो, यहाँ पे आपको बस इतना याद रखना है कि काइनेटिक थ्योरी के अकॉर्डिंग जो, आ, काइनेटिक एनर्जी होती है it is directly proportional to temperature, यानी कि काइनेटिक एनर्जी जो है it is directly proportional to temperature. So ये क्या बोलता है, बट ये कौन सी काइनेटिक एनर्जी है यहाँ पे, it is average kinetic energy. ये बोलता है कि जो काइनेटिक एनर्जी है गैस मॉलिक्यूल की, किसी भी गैस मॉलिक्यूल की, it is directly proportional to temperature, यानी कि जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतनी काइनेटिक एनर्जी वो अटेन करेगा, उतनी वेलोसिटी वो अटेन करेगा, उतना वो घूमेगा। क्लियर। अच्छा, देन क्या बोलता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस, चाहे अट्रैक्शन हो या फिर रिपल्शन हो, ये क्या बोलता है, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस किनके बीच, पार्टिकल्स के बीच इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या है, नेग्लिजिबल। क्लियर। एंड साथ ही में क्या बोलता है, the volume of particles in a gas is negligible, तो वॉल्यूम को भी ये क्या बनता है, नेग्लिजिबल। एंड इन फैक्ट यही दो क्या बनते हैं, फिर इसका ड्रॉबैक बनते हैं। फिर हमारे पास क्या आती है, वंडर वाल्स इक्वेशन, जो आपने अपने, आ, इलेवेंथ में पढ़ी होगी या फिर अपने, आ, नीट वगैरह जब आप इंट्रेंस में होंगे आपने वहाँ पे पढ़ी होगी। फिर वंडर वाल्स क्या करता है, इसको क्या करता है, करेक्शंस करता है, अगर आपको याद होगा। फिर वो, आ, क्या करता है, गैस इक्वेशन को मॉडिफाई करता है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आगे जाकर इसी लेक्चर में हम देखेंगे। क्लियर। सो ये थे postulates related to kinetic theory of gas. अपने नोट्स में इनको छापना, हर एक को पूछा जा चुका है एग्जाम में। Clear. Next, difference between real gas and ideal gas. So difference क्या है एक real gas and ideal gas में। सो अभी मैंने बात की आइडियल गैस इक्वेशन की। सो वो गैस जो ओबे करते हैं किसको, आइडियल गैस इक्वेशन को, एंड साथ ही में काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस को, इनको क्या बोला जाता है, आइडियल गैस। एक तो ये आइडियल गैस इक्वेशन को ओबे करने चाहिए एंड साथ ही में काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस को ये ओबे करने चाहिए, इनको हम बोलते हैं आइडियल गैस। क्या बोलते हैं, आइडियल गैस। अच्छा, रियल गैस, अच्छा basically ideal gas, ideal gas का कॉन्सेप्ट हमें, क्योंकि कोई भी चीज़ आइडियल नहीं होती है, बट आइडियल गैस का कॉन्सेप्ट हमें कहाँ पे यूटिलाइज होता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलूँगा, मैं यहाँ पे क्या लूँगा, मैं यहाँ पे हंड्रेड लीटर्स गैस लूँगा, मैं यहाँ पे कोई हंड्रेड लीटर्स गैस लूँगा। Clear. And hundred litres gas से, आ, आइडियल कंडीशन में मुझे क्या पता चलता है, यहाँ से मुझे ये पता चलता है कि मुझे इस हंड्रेड लीटर गैस के लिए कितना वॉल्यूम ऑफ कंटेनर जो है वो बिल्ड करना होगा। So by standard pressure and, mm, temperature condition से मुझे पता चलेगा कि कितना वॉल्यूम मुझे, हाँ, बिल्ड करना है इस कंटेनर का। अच्छा, सो यानी कि हंड्रेड लीटर्स के लिए। सो ये बेसिकली हमें कहाँ से पता चलता है, आइडियल गैस इक्वेशन से। क्लियर। अच्छा, नेक्स्ट रियल गैस। अगर मैं रियल गैस की बात करूं, जितने भी गैस आपको, आ, अपनी डे टू डे लाइफ में जो होते हैं हमारे, सो या फिर जो रियली एग्जिस्ट करते हैं उनको हम बोलते हैं real gas. For example nitrogen gas, oxygen, आ, CO हो गया, सी ओ टू हो गया, ये हमारे पास क्या होते हैं, ये हमारे पास रियल गैसेस होते हैं। क्लियर। अच्छा, Next most important point यार, रियल गैस जो होते हैं they do not obey ideal gas equation. ना तो आइडियल गैस इक्वेशन को ओबे करते हैं, एक तो आइडियल गैस इक्वेशन इसको नहीं ओबे करते हैं, साथ में जो काइनेटिक थ्योरी अभी हमने देखी इसके पॉस्टुलेट्स को भी ओबे नहीं करते हैं, यानी कि काइनेटिक थ्योरी को भी ओबे नहीं करते हैं। कौन? रियल गैस। अच्छा, ये नियरली ओबे करते हैं आइडियल गैस इक्वेशन को किन कंडीशंस पे, इसलिए यहाँ पे फिर कंडीशंस का ध्यान रखना होगा हमें। एक real gas ideal gas equation को ओबे करेगा बट कुछ इंपॉर्टेंट कंडीशंस पे। कंडीशन क्या है, हमारे पास हाई टेम्परेचर होना चाहिए, टेम्परेचर ज़्यादा होना चाहिए एंड लो प्रेशर होना चाहिए। एंड इसको बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि रियल गैस कब ओबे करेगा आइडियल गैस इक्वेशन को, तो आपको याद रखना है जब टेम्परेचर ज़्यादा प्रेशर कम। क्लियर। अच्छा, नेक्स्ट डिफ्यूजन। अब देखिए अभी हमने बात की थी कि गैस में हमें क्या मिलता है, डिफ्यूजन देखने को मिलता है। क्लियर। एंड इसी के ऊपर एक इंपॉर्टेंट लॉ है यहाँ पे, it is Graham's law of diffusion. अच्छा, डिफ्यूजन क्या होता है? It is simply separating out and mixing up a substance with another substance is called diffusion. Clear. यानी कि जो धुआँ वगैरह निकलता है हमारा वो किस में मिलता है, वो एयर के साथ मिलता है। क्लियर। सो इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। अच्छा, डिफ्यूजन जो होता है it is fastest in gas, already हमने लेक्चर की बिगिनिंग में ही देखा। क्लियर। Now diffusion के रिलेटेड हमारे पास यहाँ पे लॉ है एंड ये किसने दिया था, ग्राम साहब ने दिया था। Clear, Graham's law of diffusion. अच्छा, ये क्या कहता है, ये कहता है कि at constant temperature and pressure, यानी कि टेम्परेचर एंड प्रेशर को आप क्या रखो, आप कांस्टेंट रखो। Then ये क्या बोलता है, the rate of diffusion of different gas are inversely proportional to the square root of their molecular masses. यानी कि जो रेट होगी, क्लियर, रेट ऑफ डिफ्यूजन जो होगी, it will be inversely proportional to square root of, it will be inversely proportional to square root of molecular mass, molecular mass of that gas. Clear, molecular mass of that gas. Clear. So अगर किसी गैस में मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा आ रहा है तो रेट ऑफ डिफ्यूजन क्या होगा, रेट ऑफ डिफ्यूजन कम होगा। क्लियर, रेट ऑफ डिफ्यूजन कम होगा। फॉर एग्जांपल मेरे पास दो गैसेस हैं ए एंड बी, सो क्योंकि जनरली इसमें इसी टाइप के क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, दो का कंपैरिजन आपको बोलेगा। क्लियर। सो मैं बोलूँगा या फिर वन एंड टू, सो मैं बोलूँगा R one by R two. Clear. So R one by R two, क्योंकि आर जो हमारे पास है it is proportional to one by, it is proportional to under root one by M according to Graham's law, क्योंकि ये डायरेक्ट ग्राम बोल रहा है। So R one by R two को मैं कैसे लिख सकता हूँ, R one by R two को मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ M two by M one. R two, R one by R two को मैं यहाँ पे कैसे लिख सकता हूँ, M two by M one. Clear, क्योंकि आर जो मेरे पास है it is inversely proportional to one by M, so I can write यहाँ पे R two by R one is proportional to या फिर is equal to M one, sorry अच्छा ऊपर क्या मिल, अच्छा बिल्कुल करेक्ट, ऊपर मैंने वन लिया था यहाँ पे टू, अच्छा अब अगर मैं टू लूँगा यहाँ पे क्या आएगा, एम वन आएगा, नीचे आएगा M two, so both are correct, चाहे आप ऐसे लिखो या फिर ऐसे लिखो, क्लियर। सो इसको हम बोलते हैं, ये हमारे पास है Graham's law of diffusion, clear, Graham's law of diffusion. अच्छा अब जो रेट हमारे पास है, रेट जो हमारे पास है it is basically volume upon time, clear, volume upon time, so it is V by T. So I can write यहाँ पे R one by R two की जगह मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ V one by T one upon V two by T two is equal to यहाँ पे किसके बराबर, under root M two by M one, clear. ये भी मैं लिख सकता हूँ, ये भी इक्वेशन भी आपको ध्यान में रखनी होगी। सो बेसिकली जितनी भी इक्वेशन यहाँ पे मैं बना रहा हूँ ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सो पहली इक्वेशन ये आप याद रखेंगे, इक्वलिटी यहाँ पे लगाइएगा R one by R two, पहली ये इक्वेशन आप याद रखो, clear, R one by R two. अच्छा यहाँ से R is inversely proportional to M, फिर ये, फिर ये वाली इक्वेशन, इसका आप नाम रखोगे वन, क्लियर। अच्छा हो गई ये वाली इक्वेशन, फिर आप ये वाली इक्वेशन याद रखोगे क्योंकि रेट हमारे पास जो होता है it is volume upon time, clear, volume upon time. अच्छा साथ ही में अगर मैं डेंसिटी की बात करूँ, rate with respect to density, अच्छा R one by R two, clear, R one by R two relation with density, so it is again rho two by rho one, clear. Density के साथ क्या है, again inverse relation, so I can write जो ग्राम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन है ये क्या कहता है, जो रेट हमारे पास है it is inversely proportional to under root rho और it is inversely proportional to under root M, clear. चाहे आप ऐसे लिखो या फिर आप इसको ऐसे लिखो proportional to one by M, क्योंकि रूट वन वन ही होता है, clear. So one by under root rho, one by under root M, so इन चीज़ों का आप ध्यान रखोगे अच्छे से, क्लियर, इन चीज़ों का आप अच्छे से ध्यान रखोगे। अच्छा कभी कभार प्रेशर के फॉर्म्स में भी पूछता है। सो इक्वेशन वन आपके पास ये बनी, ये है इक्वेशन टू आपके पास, अच्छा ये equation three in terms of density, rho क्या है, rho is density, density of gas. अच्छा इन टर्म्स ऑफ प्रेशर भी कभी कभार पूछा जाता है, क्लियर। सो उस कंडीशन में R one by R two equation चार, R one by R two होता है हमारे पास P one by P two, clear, P one by P two equal, अच्छा इंटू में P one by P two into में P one by P two into में M two by M one, अच्छा इंटू में रूट में ही T one by T two, T one by T two, क्योंकि यहाँ पे मैंने क्या किया, वॉल्यूम की जगह यहाँ पे प्रेशर को सबस्टिट्यूट किया, प्रेशर और टेम्परेचर को। सो इस इक्वेशन का भी आप ध्यान रखेंगे, मे बी आपसे ये भी पूछी जाए, क्योंकि डायरेक्ट इक्वेशन पूछी जाती हैं कि बताओ कौन सी equation Graham's law of diffusion को ओबे करती है, क्लियर। सो इस बात का आप ध्यान रखेंगे, क्लियर। आगे जाकर इसके ऊपर हम क्वेश्चन भी देखेंगे। Now behaviour of real gas, एक रियल गैस का बिहेवियर। सो अभी हमने बात की जो रियल गैस होता है they do not obey ideal gas equation. कुछ कंडीशंस होती हैं जिन पे ये ओबे करते हैं। कौन सी कंडीशन? या तो हाई टेम्परेचर होना चाहिए या तो लो प्रेशर, तब जाकर ये ओबे करेंगे आइडियल गैस इक्वेशन को। अच्छा, now however they show deviation from ideality. So अगर ये कंडीशंस हमारे पास नहीं होंगी, क्योंकि हमारे पास हमेशा high temperature and low pressure नहीं होगा, सो अब अगर हमारे पास low temperature and high pressure है, सो इस कंडीशन में ये क्या करेंगे, ये डीविएशन शो करेंगे। क्लियर, यहाँ पे क्या आएगी, डीविएशन आएगी फ्रॉम आइडियल बिहेवियर। ये क्या शो करेंगे, डीविएशन शो करेंगे। क्लियर। अच्छा, The isotherm obtained by plotting P and V for real gas do not coincide uh, that of ideal gas. इसका मतलब क्या हुआ, जो अभी मैं बात कर रहा हूँ, अगर मैं कंडीशन यहाँ पे चेंज करूँ, low temperature high pressure, so जो आइडियलिटी है उससे ये क्या करेंगे, डीविएट करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए, अगर मैं प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम यहाँ पे ग्राफ लूँ, क्लियर, एंड ये मैंने यहाँ पे ग्राफ ड्रा किया प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम, क्योंकि चार्ल्स ने ऐसे, हाँ बॉयल्स ने ऐसे ही बोला था, क्योंकि प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम ऐसे ही हमारा ग्राफ बनता है, नॉन लीनियर ग्राफ बनता है, क्योंकि इनके बीच इनवर्स रिलेशन है। सो अगर ये ग्राफ मैंने क्या बनाया, this is for ideal behaviour, किसके लिए, आइडियल बिहेवियर के लिए। अब देखिए, अब अगर मेरे पास जो ऊपर वाली कंडीशन है वो चेंज हो रही है, सो अब मेरे पास जो ग्राफ है वो ऐसे भी बन सकता है मेरे पास, क्लियर। Now अब जो ग्राफ है वो ऐसे भी बन सकता है मेरे पास, क्लियर। सो जो आइसोथर्मल्स ऑब्टेन होते हैं on plotting P versus P for real gas, they do not coincide with ideal gas. So देखिए, जो मैंने यहाँ पे दो ग्राफ्स ड्रा किए, क्या ये कोइंसाइड हो रहे हैं आइडियल गैस वाली कर्व के साथ? नहीं, ये जो कर्व्स हैं ये यहाँ पे कोइंसाइड नहीं होती हैं। एंड अगर ये ऊपर की ओर आ रही हैं, इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव डीविएशन, यानी कि गैस ने क्या शो किया, पॉजिटिव डीविएशन, यानी कि डीविएशन तो शो किया बट कौन सा पॉजिटिव डीविएशन। एंड ये जो गैस अगर ये इधर की ओर करो जा रही है, सो इसको हम बोलते हैं negative deviation, clear, negative deviation. And blue वाला जो आपको दिख रहा है it is ideal behaviour. So ये जो ग्राफ्स हैं इनका भी आप ध्यान रखोगे, क्लियर। अगर कर्व ऊपर वाली है सो इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव डीविएशन, अगर नीचे वाली है सो इसको हम बोलते हैं नेगेटिव डीविएशन, क्लियर। अच्छा, एक और तरीका हमारे पास है डीविएशन को शो करने का, क्लियर। द डीविएशन, सो एक तो हमने ग्राफ से शो की यानी कि आइसोथर्मल से, दूसरा the deviation from ideal gas behaviour can also be expressed by compressibility factor. So एक और तरीका हमारे पास है, it is compressibility factor Z, clear, compressibility factor Z. So इसका भी हम यूज़ करते हैं। अब कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर हमारे पास क्या होता है, it is simply the ratio of the volume of real gas to the volume of ideal gas. So Z जो होता है हमारे पास, it is simply volume of real gas यानी कि V real upon We perfect या फिर V ideal, clear, V perfect या फिर we ideal, clear. ये हमारे पास होता है जेड। जेड को हम क्या बोलते हैं, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर। इससे भी हम क्या करते हैं, इससे भी हम शो कर सकते हैं कि इसको, आ, डीविएशन को। एंड ये किसके बराबर होता है हमारे पास, V real by V ideal, या फिर ये हमारे पास होता है P V upon N R T, ये हमारे पास होता है P V N, P V upon N R T. अच्छा, वी किसका यहाँ पे, वी रियल का, ऐसे भी आप इसको लिख सकते हो जेड को, clear. Compressibility factor, clear, compressibility factor काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसका आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, अब अगर हमारे पास परफेक्ट आइडियल गैस होगा, clear, perfect ideal gas, clear, perfect ideal gas, perfect ideal gas जो हमारे पास होता है, इसके लिए जो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर होता है Z it is equal to 1, ये भी आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे। सो आइडियल गैस के लिए जो हमारे पास जेड का वैल्यू होता है it is 1, therefore जो रियल गैस होते हैं, आप भी बोलिए रियल गैस के लिए क्या होगा, रियल गैस के लिए हमें जेड का वैल्यू 1 के बराबर नहीं होगा, it may be greater than 1 और लेस देन 1, वही पॉजिटिव डिविएशन या फिर नेगेटिव डिविएशन, क्लियर। सो ये भी आप लिखिए। अब यहाँ पे लिखिए अगर हमारे पास जेड आ रहा है ग्रेटर देन 1, यहाँ पे अगर हमारे पास जेड आ रहा है स्मॉलर देन 1, अगर जेड आ रहा है हमारे पास ग्रेटर देन 1, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब इक्वेशन से देखिए जेड किसके बराबर, V real by V ideal. अगर जेड का वैल्यू ग्रेटर देन 1 आ रहा है फॉर एग्जांपल 2, इसका मतलब V R by V I, so इसका मतलब ये हुआ वी आर जो है it is greater than V I, clear, क्योंकि V R will be 2 times V I, clear. So इसका मतलब ये हुआ अगर जेड ग्रेटर देन आ रहा है सो वी रियल गैस जो है volume of real gas will be greater than volume of ideal, volume of ideal. अच्छा, अगर जेड लेस देन आ रहा है सो इसका उल्टा होगा, volume of real gas will be less than volume of ideal gas, clear, volume of ideal gas, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। एंड अगर जेड ग्रेटर देन 1 आ रहा है सो इसको हम बोलेंगे पॉजिटिव डिविएशन, एंड अगर जेड आ रहा है हमारे पास लेस देन 1 इसको हम बोलेंगे नेगेटिव डिविएशन। क्या बोलेंगे, नेगेटिव डिविएशन, क्लियर। अच्छा, एग्जाम्पल्स भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्लियर। अच्छा, जो चीज़ें हमारे पास, एक और पॉइंट, अच्छा, जो गैस हमें क्या करते हैं पॉजिटिव डिविएशन शो करते हैं, अच्छा वो गैस जो होते हैं they can not be compressed easily, यानी कि can not be compressed easily, can not be compressed easily, can not be compressed easily, वो गैस हम ईजिली कंप्रेस नहीं कर पाते हैं। अच्छा, these can be gases can be easily liquefied, so इनको हम ईजिली लिक्विफाई कर सकते हैं। लिक्विफाइड कौन, अगर हमारे पास जेड लेस देन 1 है, क्लियर, जेड लेस देन 1 है। अच्छा, अगर मैं एग्जांपल की बात करूँ कौन सा गैस यहाँ पे आएगा, इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यहाँ पे क्या आएंगे, यहाँ पे हमारे पास परमानेंट गैस आएंगे, लाइक हीलियम हो गया या फिर एच टू हो गया, क्लियर। अच्छा, यहाँ पे हमारे पास कौन से गैस आते हैं, अमोनिया हो गया, एन एच थ्री हो गया, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, या फिर सल्फर डाइऑक्साइड हो गया। सो ये गैस हमारे पास आते हैं, इनके लिए जेड होता है लेस देन वन। सो इसका भी आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट लो या फिर आप अपने नोट्स में इसको एडअप करो, clear. Now van der Waals equation, अब देखिए वैन डर वाल्स इक्वेशन। सो जब मैंने आपको काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस बताई थी, वहाँ पे उसके पॉस्टुलेट, स्पेशली लास्ट दो वाले पॉस्टुलेट, सो वैन डर वाल ने क्या किया, वैन डर वाल ने उससे डिसएग्री किया, clear. So the deviations from ideal gas behaviour can be ascertained by to the faulty assumptions of kinetic theory. So इसने क्या बोला, जो डिविएशंस आ रही हैं, जो डिविएशंस हम देख रहे हैं किन में, uh, जो डिविएशंस हम देख रहे हैं आइडियल गैस बिहेवियर से अलग हम देख रहे हैं, जो डिविएशंस हम देख रहे हैं, सो इसने बोला ये किसके कारण है, जो फॉल्टी एजम्पशन है किसमें, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस में, जो लास्ट दो वाली एजम्पशन थी वहाँ पे वो फॉल्टी हैं, वो क्या है, फॉल्टी। सो इसने क्या किया, इसने यहाँ पे अपनी दो एजम्पशंस को लिया, या फिर इसने दो करेक्शंस को, एजम्पशन मैं नहीं बोलूँगा इनको, मैं क्या बोलूँगा, करेक्शन। सो इसने दो करेक्शंस को यहाँ पे क्या किया, सजेस्ट किया। पहला इसने बोला the gas molecules possess finite volume, clear, तो therefore volume can not be neglected, hence should not be neglected. वहाँ पे हम बोल रहे थे वॉल्यूम को क्या करो, नेग्लेक्ट करो, यानी कि वॉल्यूम वाज नेग्लिजिबल। सो इसने बोला वॉल्यूम को हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, क्लियर। सो एंड ये जो कंडीशन है it is specially true even at low temperature and high pressure. देखिए क्योंकि low temperature and high pressure पे आइडियल गैस इक्वेशन ओबे नहीं हो रही थी रियल गैस में। सो देखिए क्योंकि वहाँ पे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस ने क्या बोला था, उसने बोला था जो वॉल्यूम है that is negligible, but इसने बोला वॉल्यूम फाइनाइट हमारे पास होता है, क्लियर। साथ ही में वहाँ पे क्या आ रहा था, सो वहाँ पे हम बोल रहे थे कि there are no force of attraction और repulsion between the gas, but इसने बोला रियल गैस केस में, रियल गैस के केस में आप फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कंसिडर करो ना, there are force of attraction as well as repulsion. जब गैस मॉलिक्यूल्स ऑपरेट करते हैं आपस में, उनके बीच रिपल्शन भी होता है, अट्रैक्शन भी होता है। तो ये जो दो करेक्शन है ना, ये किसने लाई, वैन डर वाल्स ने लाई। अब equation P V is equal to N R T, इसमें हमें क्या करना पड़ा, फिर इसमें हमें यहाँ पे कुछ मॉडिफिकेशन करनी पड़ी, क्लियर। अब इसकी इक्वेशंस देखिए, क्लियर। अब इसकी इक्वेशन यहाँ पे देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इनको डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है कि बोलिए वैन डर वाल्स की कौन सी इक्वेशन हमारे पास है, क्लियर। अच्छा, पहले यहाँ पे वॉल्यूम करेक्शन, वॉल्यूम करेक्शन, वॉल्यूम करेक्शन के लिए इसने क्या बोला, इसने बोला जो अवेलेबल वॉल्यूम होगा हमारे पास it will be V minus N B, clear, V minus N B. अब बी क्या है, बी है यहाँ पे कांस्टेंट हमारा, बी क्या है यहाँ पे, बी है यहाँ पे कांस्टेंट हमारा। देयरफॉर वॉल्यूम के अकॉर्डिंग जो हमारी इक्वेशन बनेगी it will be P into V होता था हमारे पास, अब ये बनेगा V minus N B equal to N R T, equal to N R T, clear. Now ये तो हो गई वॉल्यूम करेक्शन, सो इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन करिए, ये हो गई volume correction. Now pressure correction, फिर हम देखेंगे कंबाइंड करेक्शन, प्रेशर करेक्शन। अगर मैं प्रेशर करेक्शन की बात करूँ, सो इसने बोला जो प्रेशर हमारे पास होगा इसमें क्या कीजिए, जो प्रेशर होगा फॉर एग्जांपल जो अवेलेबल प्रेशर होगा हमारे पास, क्लियर, जो अवेलेबल प्रेशर होगा हमारे पास it will be P plus A N square upon V square, clear. So ये बोला इसने, क्लियर। सो प्रेशर करेक्शन के अकॉर्डिंग आप इसको इक्वेशन में ले सकते हो। एंड देयरफॉर अगर मैं कंबाइंड करेक्शन बोलूँ, अगर मैं कंबाइंड करेक्शन ना बोलूँ किसके लिए, आइडियल गैस इक्वेशन के लिए, सो ये क्या बनेगी, it will be P plus, अच्छा ए भी कांस्टेंट यहाँ पे, A N square upon V square, clear, into में V minus N B is equal to N R T. So this is van der Waals equation. ये हमारे पास है कंबाइंड करेक्शन, यानी कि volume correction plus pressure correction. And इसी इक्वेशन को हम क्या बोलते हैं, वैन डर वाल्स इक्वेशन। इसका आप ध्यान रखेंगे, इसको नोट डाउन करिए, डायरेक्ट एग्जाम में पूछी जाती है। इक्वेशन को आपको छाप के देता है, आपको बोलता है आप यहाँ पे पहचानिए कि वैन डर वाल्स इक्वेशन कौन सी है। अच्छा, अगर हमारे पास N is equal one mole है, N is equal to one mole, so उसके लिए इक्वेशन क्या बनेगी, एन का वैल्यू वन डालिए, so it will be, uh, it will be P plus, अच्छा यहाँ पे ए वी स्क्वायर इंटू में V minus B equal to R T, equal to R T. ये भी कभी कभार पूछी जाती है, एक मोल के लिए बताइए, क्लियर। अगर हमारे पास एन जो है it is one mole, clear, so इसका आप ध्यान रखेंगे। एंड वॉल्यूम जो यहाँ पे हमने लिया है it is molar volume of gas, इसका भी आप ध्यान रखेंगे, जो वॉल्यूम यहाँ पे होता है it is molar volume of gas, molar volume of gas, clear. अच्छा, नाउ जो ए एंड बी हमारे पास हैं, दो कॉन्स्टेंट्स, क्लियर, इनके यूनिट आपसे पूछे जाते हैं, क्लियर, इनके यूनिट आपसे पूछे जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं, ए और बी इनके यूनिट। जो ए होता है हमारे पास, इसका जो यूनिट होता है it is atmosphere litre square, atmosphere litre square upon mole square, clear, atmosphere litre square mole square, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो atmosphere into litre square into mole power minus two, clear, सब इंटू में। एंड बी जो हमारे पास होता है, बी कांस्टेंट, इसका जो यूनिट होता है it is litre पर मोल, लीटर पर मोल, या फिर आप इसको लिख सकते हो लीटर मोल इनवर्स। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, इसका भी आप ध्यान रखेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्लियर, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अच्छा, जो ए हमारे पास है, ए कांस्टेंट, क्लियर, इसको हम बोलते हैं वैन डर वाल्स, ए जो कांस्टेंट है हमारा इसको हम बोलते हैं van der Waals constant of attraction, clear. अच्छा, इसने क्या बोला, इसने बोला जो ए होगा it will be, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको भी नोट करिए, डायरेक्ट एक क्वेश्चन पूछा जाता है इनसे। इसने बोला जो ए हमारे पास है it is directly proportional to attraction, attraction between gas molecules, between gas molecules. So इसने ये बोला अगर ए ज़्यादा होगा सो अट्रैक्शन क्या होगी, ज़्यादा होगी गैस मॉलिक्यूल्स के बीच। अच्छा, साथ ही में इसने बोला A will be directly proportional to compressibility, अगर ए ज़्यादा कंप्रेसिबिलिटी भी ज़्यादा होगी, अट्रैक्शन भी ज़्यादा होगी। एंड साथ ही में इसने बोला देयरफॉर ईज ऑफ लिक्विफैक्शन क्या होगी, ज़्यादा होगी, is directly proportional to ease of liquefaction, liquefaction. अच्छा, अब अगर मैं बी की बात करूँ, अब अगर मैं बी की बात करूँ, जो बी होता है हमारे पास it is inversely proportional to liquefaction या फिर ईज ऑफ लिक्विफैक्शन, लिक्विफैक्शन। अच्छा, साथ ही में जो बी हमारे पास होता है B is directly proportional to size of gas molecules, size of gas molecules. So ये पांच चीज़ें जो हैं, ये पांच पॉइंट्स भी आप अपने नोट्स में नोट डाउन करोगे। सो ये देखा हमने किसको, वैन डर वाल्स इक्वेशन को। क्लियर, I hope आपको अच्छे से समझ में आई होगी। नाउ आगे जाकर बात करते हैं क्वेश्चन की। देखिए क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन यहाँ पे the value of universal gas constant in SI system. तो एसआई सिस्टम में बोल रहा है, देयरफॉर वैल्यू क्या होगी। अच्छा, अगर आप यहाँ तक आए हैं, पहले मैं आपको हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि पहले आप अपने नोट्स बनाओ, पहले आप ये क्वेश्चन मत करो, नोट्स बनाओ, फिर जब आपने नोट्स किए एक बार रिवाइज करो, फिर खुद से क्वेश्चन लगाओ। क्लियर, फिर वापस वीडियो पे आओ, खुद से क्वेश्चन लगाओ। पहला question, the value of universal gas constant. And हमेशा आप क्या करो, आ, मेरे सॉल्व करने से पहले आप, आ, स्क्रीन को पॉज करो एंड खुद देखो कि हमें ठीक हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। अच्छा, कितना होता है, 8.34, क्लियर, या फिर 8.314। The SI unit of universal gas constant is, तो एसआई यूनिट की बात कर रहा है, सो एसआई यूनिट क्या होगा, joule kelvin per mole, joule per kelvin mole, clear. अच्छा, the ideal gas equation is, so ideal gas equation क्या होती है, P V is equal to N R T, so P V is equal to N R T. देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए जॉब एग्जाम में आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे, वहाँ पे आपको आइडियल गैस इक्वेशन 3-4 स्टेप में न्यूमेरिकल नहीं देगा। क्लियर। अच्छा, the isobar graph is obtained from which gas law, so isobaric condition हमने किस, आ, लॉ में देखी थी, तो वो था चार्ल्स लॉ। क्लियर। अच्छा, now the van der Waals constant for 4 gases P, Q, R and S R. Clear. So 4 gas हमारे पास हैं, पी के लिए इसने वैल्यू दिया है 4.17, अच्छा क्यू, आर और एस, 4 गैस इसने दिए हैं, Clear, van der Waals constant. So Q बोल रहा है थ्री पॉइंट फाइव नाइन, ये बोल रहा है सिक्स पॉइंट सेवन वन, अच्छा इसका बोल रहा है three point eight atmosphere litre square mole raise power minus two. इसका मतलब कौन सा कांस्टेंट दिया है, इसका मतलब ए के बारे में बात हो रही है क्योंकि यूनिट इसने दिया है। देखिए unit atmosphere litre square mole power minus two, तो इसने ए दिया है। The ascending order of their liquefaction. So अभी हमने देखा ए जो है it is directly proportional to liquefaction, it is directly proportional to liquefaction. So जिसका ज़्यादा वैल्यू होगा, सो देखिए ज़्यादा वैल्यू किसका, आर का। So it will be R will be greater than, R will be greater than फिर, हम्म, पी का, क्लियर। अच्छा फिर, आ, थ्री पॉइंट एट, फिर एस का, फिर क्यू का। सो आर पी एस क्यू ढूंढिए, आर पी एस क्यू मैंने ऐसे लिखा, इट इज़ ग्रेटर, सो ये भी ठीक है। सो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट रहेगा, चाहे आप ऐसे लिखो या फिर ऐसे लिखो जैसे मैंने लिखा। Clear. Next question, the ratio, if the ratio of the rate of diffusion of two gases A and B is four is to one, clear. So हमें दिया गया है rate, ratio of the rate of diffusion of two gases, clear, A and B is four is to one, clear. So मेरे पास क्या है, A and B, clear, A and B. पहले देखिए क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते हैं। The ratio of the rates of diffusion of two gas A and B are four is to one, clear. ये तो हमने देखा फोर इज टू वन है रेट डिफ्यूजन का। For example R A by R B, इनका रेशियो कितना है फोर इज टू वन, यानी कि फोर बाई वन। अब हम देखते हैं क्या बोल रहा है आगे। Then the ratio of their densities in the same order. So already हमने देखा जो आर होता है it is inversely proportional to rho, या फिर आप ऐसे लिखो या फिर आप ऐसे लिखो, clear, under root rho, clear. So होगा क्या, R A by R B क्या होगा, R A by R B हमारे पास क्या होगा, it will be under root rho B by rho A, rho B by rho A. So I hope आपको समझ में आ रहा है। बट आपको क्या निकालना है, ratio of densities, clear, ratio of densities. So आपको निकालना है R A by rho A by rho A B, rho A by rho B आपको निकालना है क्योंकि रेशियो ऑफ डेंसिटीज आपको निकालना है। सो ये आपके पास गिवन कंडीशन है। देखिए अब इसको मैं कैसे करूँगा यहाँ पे। अब देखिए R A by R B कितना मेरे पास, फोर बाई वन, यहाँ से कंटिन्यू करेंगे आप, फोर बाई वन किसके बराबर हो गया, rho B by rho A. अच्छा चलिए रूट हटाइए, जब रूट हटेगा स्क्वायर इधर जाएगा, so rho B by rho A किसके बराबर आएगा, रो बी बाई रो ए हमारे पास सिक्सटीन बाई वन आएगा, क्योंकि स्क्वायर इधर गया ना, सो फोर स्क्वायर हो गया सिक्सटीन, वन स्क्वायर हो गया वन ही। अच्छा बट हमें क्या निकालना है, rho A by rho B, clear, A और बी का रेशियो हमें निकालना है। So it comes out to be one by sixteen. ऐसी गलती ना करें, clear, this is the correct answer, one by sixteen. So option ढूंढिए, it is one by sixteen. अगर सिक्सटीन इज टू वन किया होता गलत होता, क्योंकि आपको देखिए ये बोल रहा है A and B respectively, A and B respectively, then in the same order, क्योंकि सेम ऑर्डर में पूछ रहा है इनकी रेस्पेक्टिवली, ए और बी का, आर ए और आर बी का गिवन है, आपको rho A by rho B का निकालना है, क्लियर, ध्यान रखिएगा हमेशा।
Next, the unit of van der Waals constant A and B. So अभी हमने किया, सो ए एंड बी के यूनिट यहाँ पे देखिए। सो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें, so litre square atmosphere mole inverse two and mole inverse litre किसका था, ये था हमारे पास बी का। सो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। अच्छा next, identify the pair of gases that have equal rates of diffusion. Clear, equal rates of diffusion. अब देखिए इक्वल रेट्स ऑफ डिफ्यूजन किन का होगा, क्योंकि रेट ऑफ डिफ्यूजन हमने देखा था, रेट ऑफ डिफ्यूजन जो होता था हमारे पास, clear, that was proportional to one by M. Clear, that was proportional to one by M, यानी कि मोलर मास। अब इस क्वेश्चन को आपको कैसे करना है, रेट ऑफ डिफ्यूजन किनका सेम होगा, जिनका मोलर मास सेम होगा। सो इस ऑप्शन में आपको क्या ढूंढना होगा, उन, आ, ऑप्शन को ढूंढना होगा जिनका मोलर मास सेम होता है। एंड मोलर मास ऑलरेडी मैंने आपको बोला है लास्ट लेक्चर में, जब हमने one four seven nine eleven twelve fourteen sixteen nineteen twenty वो लिखाया था। सो वो आप यहाँ पे लेंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे बात करूँ एन टू ओ की, for example N two O की, जब आप इसका मोलर मास निकालोगे एंड साथ ही में किसका, सी ओ टू का, क्लियर, जब आप इनका निकालोगे, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon. देखिए कार्बन के लिए ट्वेल्व कार्बन, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के लिए फोर्टीन, ऑक्सीजन के लिए सिक्सटीन। सो देखिए N two O, so N दो, फोर्टीन फोर्टीन कितने हो गए, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और ऑक्सीजन कितना, आ, sixteen, so twenty eight plus sixteen कितना बनेगा, फोर्टी फोर। अच्छा सी ओ टू, कार्बन के लिए मोलर मास कितना, ट्वेल्व, ऑक्सीजन के लिए होता है एक के लिए सिक्सटीन, दो के लिए होगा, आ, thirty two, so thirty two plus twelve यहाँ पे फोर्टी फोर। सो ये ऑप्शन इसका करेक्ट रहेगा। I hope आपको समझ में आया होगा। क्लियर, जो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको टेबल बोला था वो आपको याद करना ही होगा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखिए। देखिए ये बोल रहा है कि which one of the following is the van der Waals equation describing the behaviour of one mole of gas over wide range of, uh, temperature and pressure. So एक मोल के लिए बोल रहा है। सो इक्वेशन को यहाँ पे देखिए। सो हमने देखा था P plus A by V square V minus V is equal to R, uh, R T. Clear, so option कौन सा यहाँ पे करेक्ट रहेगा, ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट रहेगा। क्लियर, क्योंकि यहाँ पे प्लस प्रेशर में एडअप हो रहा था, वॉल्यूम में सब्ट्रैक्शन हो रही थी। सो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट रहेगा, is equal to R T. Next question, a gas will approach ideal behaviour at कितने, आ, कौन से बिहेवियर पे, at high temperature and low pressure. The rate of diffusion of a gas is proportional to, so rate of diffusion of a gas. अच्छा पी क्या यहाँ पे दिया है, अच्छा एक तो इसने यहाँ पे देखिए प्रेशर दिया है, दूसरी यहाँ पे डेंसिटी दी है। सो हमने देखा था इक्वेशन में ही मैंने आपको बोला था जो रेट है that is directly proportional to P. ध्यान से देखिएगा, क्योंकि जब मैंने आपको इक्वेशन लिखाई थी ना R one by R two is equal to P one by P two under root M two T one divide by M one T two, so उसमें आपको क्लियरली दिख रहा था R was directly proportional to pressure and R जो होता है it is inversely proportional to under root density. So R जो नेट बनेगा ये प्रोपोर्शनल होगा ऊपर प्रेशर नीचे अंडर रूट में कौन सी डेंसिटी। क्लियर, डेंसिटी रो, या फिर आप डी से भी लिख सकते हो इसको, प्रेशर ऊपर नीचे डेंसिटी। सो ऑप्शन ढूंढिए, ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट रहेगा। क्लियर, The dimension of universal gas constant, तो डायमेंशन ढूंढिए, देखिए किस फॉर्म में आपको दिया है, क्योंकि P V is equal to N R T, ये किसके डायमेंशन आर के। सो आर जब आप निकालोगे, आर हमारे पास क्या बनेगा, P V upon N T. अच्छा, सो इसने इस फॉर्म में सिंपल फार्मूला को दिया है, so it is P V, अच्छा एन ऊपर टी ऊपर, ये जाएगा N minus one T minus one. So option ढूंढिए, P V P V T minus one, पहला ऑप्शन क्लियर। इसने बस ऐसे लिखा है वी पी, क्योंकि सभी मल्टीपल में है ना, V P T minus one N minus one, ये भी सेम हो गया। Next, the behaviour of real gas approach ideal gas, again वही question, at high temperature and low pressure, at high temperature and low pressure, ये वाला question at high temperature and low pressure. अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन काइनेटिक थ्योरी के ऊपर, देखिए ऐसे आपको समझ आएगा कि किस टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। Which of the following is not the postulate of kinetic theory of gas, so कौन सा है, देखिए पहला पोस्टुलेट क्या है, gas molecules are in permanent state of random motion, बिल्कुल होते हैं। Pressure of a gas is due to molecular impact of walls, बिल्कुल। The molecules are perfectly elastic, नहीं। The molecular collisions are elastic, देखिए ये बोल रहा है मॉलिक्यूलर्स आर परफेक्टली इलास्टिक, बल्कि collisions of molecules are perfectly elastic, so this is wrong postulate, option C यहाँ पे करेक्ट रहेगा। क्लियर। सो आई होप आपने वीडियो को देखा होगा, आपने अच्छे से यहाँ पे मेंटेन किए होंगे अपने नोट्स वगैरह। सो मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care, bye.